हेलो दोस्तों, तो अपने भाईजान सलमान खान की आने वाली फिल्म पर सस्पेंस फाइनली अब खत्म हो गया है और अब खुद सलमान ने टाइगर थ्री के बाद अपने अगले प्रोजेक्ट को ऑफिशियल अनाउंस किया है। टाइगर थ्री के बाद सलमान की नेक्स्ट मूवी कौन सी होगी, ये इंटरनेट पर एक बड़ा सवाल हो गया था इन दिनों, जिसका आंसर और सस्पेंस आज खत्म हो गया। बाकी इस प्रोजेक्ट की बात करें तो ये वही फिल्म है जिसकी रूमर और न्यूज इन दिनों काफी चल रही थी। इस फिल्म को AR Murugadoss डायरेक्ट करेंगे और ये वही डायरेक्टर है जिन्होंने आमिर की गजनी बनाई थी। ये फिल्म सलमान अपने दोस्त Sajid Nadiadwala के साथ मिलकर बना रहे हैं, यानी कि साजिद इसे प्रोड्यूस करेंगे। और इसी फिल्म को मीडिया में किक टू बोला जा रहा था, लेकिन साजिद ने खुद ट्विटर पर किक टू वाली फैन थियरी को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट को मना ही कर दिया था, बल्कि ये बताया था कि ये फिल्म बन रही है। और आज सलमान ने ऑफिशियल ये कह दिया है कि ये फिल्म बन रही है, लेकिन अब तक साजिद और सलमान की तरफ से मूवी का टाइटल रिवील नहीं किया गया है और उम्मीद है कि इस साल ईद वाले दिन या उसके आसपास इस मूवी का टाइटल और पोस्टर रिलीज किया जाएगा। बाकी तो इस फिल्म को लेकर ये रूमर्स पहले ही से फैली हुई है कि ये सलमान और साजिद की सबसे बड़ी मूवी होगी, यानी तीनों के ही करियर की सबसे महंगी मूवी होने वाली है, जिसका बजट करीब चार सौ करोड़ होगा। अब चार सौ करोड़ का बजट होगा तो जाहिर सी बात है कि ये फिल्म एक एक्शन थ्रिलर ही होगी, जिसकी शूटिंग इंडिया से बाहर ही की जाएगी, जो कि यूरोप के अलग अलग देश होंगे। अब जब ये फिल्म अनाउंस कर ही दी गई है तो हमें ये समझ जाना चाहिए कि इसके प्री प्रोडक्शन को शुरू कर ही दिया गया होगा और अब सलमान की ये मूवी अगले साल ईद पर आनी पक्की है। और सलमान जो करण जौहर के प्रोडक्शन की the bull को शुरू करने वाले थे, वो फिल्म एक तरह से अभी के लिए तो होल्ड पर ही है, जिसकी शूटिंग डेट्स को सलमान ने मुरुगादास वाली फिल्म को दे दिया है। वैसे तो ऐसी रूमर है कि नेक्स्ट तीन सालों में सलमान की नौ फिल्में रिलीज हो सकती है, जिसमें Tiger versus Pathaan, the bull, Sher Khan, Kabir Khan की बब्बर शेर, दबंग फोर जैसे टाइटल है, लेकिन कंफर्मेशन सिर्फ एक ही मुरुगादास की मूवी की हुई है। बाकी आप क्या सोचते हैं इस बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताना और साथ में चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। तो इस शॉर्ट वीडियो में इतना ही। ऐसे ही शॉर्ट्स बॉलीवुड और हॉलीवुड अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे हैं cinema and popcorn. Till then bye.